हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल grow with prashant में। और आज मैं आपको बताऊंगा कि एक कंप्यूटर इंस्टीट्यूट में अगर आप जाते हैं, वहाँ कोर्स ज्वाइन करने की सोच रहे हैं, तो आपको क्या चीज़ें ऐसी देखनी चाहिए जिससे आपकी मनी भी वेस्ट ना हो और इसका टाइम भी आपका वेस्ट ना हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर कुछ गौर करने वाली बात है, वो आप ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है। वो आप ध्यान से सुनिए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो इसमें क्या है कि आप सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन देखिए, ठीक है। आपको इंस्टीट्यूट में आप जा रहे हैं तो वहाँ रजिस्ट्रेशन देखिए, उसका रजिस्ट्रेशन क्या है। अब रजिस्ट्रेशन आपके कुछ टाइप के होते हैं, मैं बता दे रहा हूँ। एक तो नेशनल लेवल रजिस्ट्रेशन होता है, एक स्टेट लेवल रजिस्ट्रेशन होता है, ठीक है, एक आईएसओ सर्टिफाइड होता है, ठीक है, एक नॉन आईएफ होता है, एक आईएफ होता है, ठीक है। ये रजिस्ट्रेशन होते हैं। अब उस सेंटर का क्या रजिस्ट्रेशन है आपको गौर करना होगा, ठीक है। अगर वो नेशनल लेवल का है तो, तो बहुत अच्छा है। अगर वो नेशनल लेवल का है और उसका स्टेट लेवल का भी है, दोनों उसके पास है तो, तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। मतलब दोनों तरीके से उसका है। अगर नेशनल लेवल का भी तो भी बहुत बढ़िया है, ठीक है। और बाकी आपको यही देखना होगा जितने ज़्यादा रजिस्ट्रेशन होने चाहिए, मतलब हों, उतना बेस्ट रहेगा। कम से कम दो तीन तीन रजिस्ट्रेशन तो उसके पास होने चाहिए, तभी वहाँ पर आप एडमिशन ले लो। तो उसमें क्या है कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो मोस्टली चल ही जाएगा कहीं ना कहीं, ठीक है। क्योंकि एक रजिस्ट्रेशन रिजेक्ट होगा तो वो दूसरे पे हो जाएगा, तो इसलिए दो तीन रजिस्ट्रेशन होंगे तो आपको पहले तो बात यही देखनी है, ठीक है, उनके रजिस्ट्रेशन आपको देखने हैं। दूसरी चीज़ ये देखनी है वहाँ की फैकल्टी कैसी है, ठीक है। अब फैकल्टी की बात करें तो मतलब आप डेमो लेके भी देख सकते हो, या उनका एक्सपीरियंस कैसा है, वो कहाँ आप पढ़ा चुके हैं, और अगर ऑलरेडी पुराना सेंटर है तो वहाँ से प्लेस बच्चे कितने हुए हैं ये भी आप देख सकते हो, प्लेसमेंट का रेशो कितना है, ठीक है। और या फिर आप सबसे बढ़िया डेमो ले लीजिए, ठीक है। तो डेमो में आपको क्लियर हो जाएगा कि वहाँ पर कैसी पढ़ाई हो रही है। तीसरी चीज़ आपको ये फोकस करना है वहाँ पर प्रैक्टिकल का क्या है, ठीक है। प्रैक्टिकल क्योंकि कंप्यूटर नॉलेज तो आपको बुक से भी मिल सकती है, बट प्रैक्टिकल के लिए आप वहाँ पर इंस्टीट्यूट में जा रहे हैं तो आपको प्रैक्टिकल पर फोकस करना है। तो आपको ये देखना होगा वहाँ प्रैक्टिकल पर कितना फोकस करते हैं, ठीक है। मतलब ज़्यादा टाइम आपको प्रैक्टिकल पे देते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। तो ये भी चीज़ें आपको देखनी है। और एक चीज़ से आपको बस बचना है कि मैंने वहाँ एडमिशन ले लिया, तुम भी वहाँ एडमिशन ले लो, और वहाँ पर ज़रूरी नहीं है आपकी पढ़ाई हो, एक दूसरे के पीछे नहीं भागना है। बस आपको अपनी चॉइसिंग रखनी है कि सेंटर देखिए सभी सही होते हैं मोस्टली, बस आपको ये देखना है कि वहाँ की पढ़ाई का मैट वो कैसा है, सिलेबस क्या है और सर्टिफिकेट में रजिस्ट्रेशन कितने हैं, वो सब चीज़ें आपको गौर करनी पड़ेंगी। अपनी मनी को वेस्ट नहीं करना चाहते तो यही आपको कुछ चीज़ें आपको देखना पड़ेगा। एक तो आपको रजिस्ट्रेशन देखना है, एक आपको फैकल्टी देखनी है, एक आपको प्लेसमेंट का देख सकते हो, ठीक है। और प्लेसमेंट इतना ज़रूरी भी नहीं है, अगर आप अच्छा सीखोगे तो आप खुद ही प्लेस हो जाओगे, कहीं ना इंटरव्यू दोगे वहाँ पर आपका हो जाएगा। इसलिए प्लेसमेंट के चक्कर में भी ना फंसें। अगर इंस्टीट्यूट वाला दे रहा है तो बहुत अच्छी बात है, इंटरव्यू वगैरह करा रहा है तो अच्छी बात है, ठीक है। मगर ये नहीं कि अब प्लेसमेंट दे रहा है तो भाई आपको आता कुछ भी नहीं है और प्लेसमेंट कैसे हो जाएगा। अगर आप अच्छा सीखोगे तो प्लेसमेंट हर जगह आपको अपने आप ही आपकी जॉब लग जाएगी जहाँ भी आप इंटरव्यू दोगे। तो कहने का मतलब ये था।
अब आपको अब पता चल गया होगा आपको क्या करना है ज्वाइन करने से पहले, ठीक है। आपको थोड़ा सा अपना माइंड से सोचना है मुझको क्या करना है, तो रजिस्ट्रेशन देख लीजिए, फैकल्टी देख लीजिए, वहाँ का आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो देख लीजिए, लेटेस्ट सॉफ्टवेयर पर वो वर्क करा रहे हैं कि नहीं करा रहे हैं ये देख लीजिए। इन चीज़ों को आप बस फोकस करिए, ठीक है। बाकी आप कि वहाँ फैकल्टी का आपका नेचर कैसा है वो भी आपको देखना होगा, ठीक है। मतलब वो हेल्पिंग है कि नहीं है, बाद में आपको आ, कोई परेशानी आती है वो सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं करते हैं, ये आप वहाँ से रिव्यू ले सकते हो जो भी वहाँ student पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये बातें थी। तो वीडियो को स्टॉप करते हैं, आगे कुछ और टॉपिक पर बात करें, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.